गुड बॉर्णिंग आप्रिपन फिफ्ट क्लास तुड़ी फ़स्ट आफ मेज 2021 और देए सेटरड़ी आज हम करेंगे एक साइज 1.2 का कोशन नमबर 11 12 13 एंद कोशन नमबर 14 तो चले स्टाइट करते हैं कोशन नमबर 11 से यहां पर लिखा है काउंटिंग वाई हंडर्स काउ इसको पढ़ना स्टाट करते है 1,10,100,000 तो यह बन गया 80,00,000 फिर आगे 9,009 तो यहां से इसने बोला है फिर आगे के लिखा है 80,10,209 यहां तक जवब हो आपने हंडर्स को काउंट करना है मैं बताऊंगा कैसे जवब हो आपने काउंट करना है देखिए इसको काउंट कर इसको रिट करते है 10,100,000 फिर देखिए लैक 10 लैक ठीके यह जागा यह फिर धाव्याइक थाउनद हो घृधि प्र हीगै अगे इसको रिट करते हैं तो काुंटर्स का मतलब है यहां बहुंट कर दो हो फिर थ्री हंड़े हो गया विया 900 तक फिर ग्र्द्र कर रहें hardships ताहक जैसे एक और चोटे से एकजम्पल से जैसे मेरे पास एक नमब है 217 से जो भू मैंने 100 को काउंट करना है 917 तक तक आप आपको बताए कि देखें 100 को काउंट करने का मतलब है कि इसके बाद वाला जो 100 है वो क्या होगा जैसे इसमें जब अगर 100 प्लस करेंगे तो क्या होगा मतलब यह है कि आपने जब 100 प्लस करते जाना है जैसे 217 में अगर 100 प्लस करेंगे तो आजाएगा 317 फिर आजाएगा 417 फिर आजाएगा 517 फिर आजाएगा 617 फिर आजाएगा 717 फिर आजाएगा 817 और लास्ट में आजाएगा 917 तो यहां तक जोपो हमने 100 को काउंट कर तो यही कुश्चिन है यहां पर काफी बड़ा नंबर है तो यहां पर लिखा है 80,09 तो यहां पर इसने वह लाए 100 को count करी है मतलब की इसमें जब यह 100, 100 प्लस करीए बीच में देखी क्या होता है जब इसमें मैं 100 प्लस करता हों तो क्या होता है? 100 मैंने यहां पे प्लस कर दिया जिर्ख 100 को मैंने यहां बनता है 9 plus 0, 9 9 plus 1, 10 हो गया, कैरी आगे फॉरवड होगी 9 plus 1, 10, sorry 9 plus 1, 10 मतलब कि 0 आ गए यहां पे और एक carry जो आ गए forward होगे 0 और 8 देखिए यहां पे जब हो जब मैंने 100 प्लस किया तो कुछ ऐसा नबर बन जाएगा तो यह बना मेरा इसके बाद बाला next 100 तेखे अब इसमें जब हो 100 प्लस करना है मैंने अब इसमें जब मैंने 100 प्लस किया तो आ जाएगा मेरे पास 9010108 जब इसमें मैंने 100 को प्लस किया जब मैं इसमें जब हो 100 प्लस करूँगा तो मेरे पास जब हो यह बाला नमबर बन जाएगा देखे 109 है 109 में 100 प्लस करेंगे तो 209 बन जाएगा ठीक है 109 में अगर 100 प्लस करेंगे तो 209 बन जाएगा ठीक है तो मिरे पास वो A वाला रास्ट नंबर दिया हुआ है तो मिरे पास कौन कौन से नंबर बने एक बना मिरे पास A वाला नंबर और एक बना मिरे पास A वाला आपने जो वो इन दोनों नंबर के बीच में आपने A बाला नंबर जो वो लिखना है। कौन सा? एक A बाला नंबर, एक A बाला नंबर। फिर लास्ट में जो भी दिया है वो नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो A हमने जो वो 100 काउंट किये, क्योंकि हमारे पास जो वो 209 तक जो वो बोला था। तो 109 के बाद 209 आ जाएगा, तो हमारे पास सिर्फ दो ही जो वो 100 बीच में आए, दो ही नंबर जो वो इसके बीच में आए, एक 80,10,009 A वाल आया, ठीक है, एक जो वो 80,10,109 A वाल आया, ठीक है, नेक्स कोशिन पर चलते हैं, नेक्स कोशिन है, देखें, कोशिन नंबर 12, यहां पे इसने 1000 को कैल्कुलेट करने के लिए बोला है, counting by 1000, राइट नंबर प्राम, यहां बेलेगा है, इसने 7, 6, 5, 9, 3, 1, 7, कहां तक करने काउंट इसको, 7, 6, 6, 3, 3, 1, 7, देखें, इसको रीट करते है, यहां पे 1,000,00,00, और लाइक ग्रूप, वैसे यहां पे 1,000,00, फिर लाइक ग्रूप, फिर लाइक ग्रूप, ठीक है, 76, 5, 9, 317, जिक है, वैसे यहां पे 76, 6, 3, 317, जिक है, अब इसने जोबो यहां पे counting by 1000 बोले, अब देखें, आप द्यान दीजिए, पहले जोबो आप 100 प्लस किया था, counting by hundreds में, अब यहां पे आपने simply 1000 को जोबो प्लस करना है, ठीक है, 1000 को प्लस करना है, जब तक जोबो यह नंबर नहीं आ जाता, तब तक आपने 1000,000 प्लस करते जाना है, ठीक है, देखें कैसे, आप देखें, हमारे पास जोबो यहां पे दो नंबर दे रख 7, 1 वैसे नीचे आगए, 3 वैसे नीचे आगए, 9 और 1, 10 होगे, carry, forward होगे, 6 यहां पे बन गया, और 6, 7, ठीक है, जो फर्स नंबर है, बो बना हमारे पास ए वाला, ठीक है, ए वाला जो वो, मारे पास फर्स नंबर बन गया, ठीक है, इसके बाद आपने ए वाला नंबर दि पतर होगे, आपने सिर्फ जो फेर वर्क में, सिर्फ ए वाला नंबर लिखना है, 76,60,317, ठीक है, फिर जो जब जो इसमें 1000 प्लस करेंगे, तो क्या हो जाएगा, तो यहां पे 61 आ जाएगा, फिर जो वो 1000, फिर से प्लस करेंगे, तो 62 आ जाएगा, फिर जो fighters करेंगे, त 317 यह कमारे पास A बाल नंबर बनेगा और नेक्स्ट जोबो यहां पर 61 की जगा 62 होगा बाल नंबर बनेगा फिर जोबो नेक्स्ट एवाल नंबर बन जाएगा तो आई होब क्या आप समझगे होंगे इस को जोबो अच्छे से फिर कॉपी पर अच्छे से करना है आपने तो लिए चलते हैं अपने नेक्स्ट कोईशन की और तो नेक्स्ट कोईशन है कोईशन नंबर 13 यह भी काफी अच्छा कोईशन है इसमें भी बोला इसने कि क्या करना है देखिए कोईशन 13 में find the difference between the place value of the two votes in 64 अचा इसको पढ़ते हैं फिर से इसको मैं लिखता हूं जूम करता आई ऐसे जो आपने पहले ग्रूप को separate करना है तोड़ सा स्पेस देना बीच में या कॉमाज लगा लेना है ठीक है जैसे कॉमाज लगा लिया मैंने फिरा को बताए कि क्रोड़ बला ग्रूप है तो 6 क्रोड़ लैक बला ग्रूप है तो 48 लैक्स अपिदे जो 1000 बला ग्रू प्लेश बेल्यू का लेकिन किस प्लेश बेल्यू का निकालना है इसने बोलाए हुआ टू फ़ोस ठीक है यहां पर प्लेश बॉस्ट अपने बिच का डिफुर का सीधा सा मतलब है कि आपने उन दोनों को मैनस करता है Minus आपको पताए कि बने ओंबर से चोटा नंबर minus होगा ठीक है तो पहले इस number को देखते है ज़ो किस position पर है इसका जो place है वो कॉनसा है 10 10 है तो मतलब कि 10 तो आगे-ागे 100 पिर आगे 1000 10,000 फिर आगे 100 मतलब कि इस 4 का जो भी place है 4 multiply by 10 lakh तो कितनी 0 लगी देखिए 5, 10 LK में होती है 6, तो इसके आगे 6, 0, 1, 4 नहीं लेना है, ठीक है, 4 लेने का कोई मतलब है नहीं, आप बेहाँ आपने 1 नहीं लेना है, क्योंकि इसका जो प्लेस है वो 10 LK है, ठीक है, 10 LK बढ़ा रहा है, तो 10 LK ही हमने यहाँ पे लेना है, ठीक टेके 10 lakh में से 10 minus करना है तो चलिए minus करते हैं यह पहले करते हैं 10 lakh मतलब 5 0 45 और इसमें से minus करना है 10 को जब मैं इसको minus किया तो 0 से 0 नीचे आगे 0 में से 1 minus नहीं होता है 0 में से 1 minus नहीं होगा तो carry जोब हो 1 से बापिस 1 से जोब आगे forward होगी यहां पे बन गया 10 तो 10 में से जब आगे forward होगी तो यहां पे 9 9 बनता चला गया ठीक है तो 10 में से 1 minus 9 क्योंकि यहां पे 10 बन गया carry आगे से यहां पे पहुंच चुकिए तो 10 में से 1 minus 9 आगी यहां पर 9 बना है तो 9 नीचे आ गए, यहां पर भी 9 बना है, यहां पर 9 नीचे आता चला गया है, यह जो 1 है यहां तो चल जा चुका है, तो आपने ऐसे इस question को बता है, इसका जो answer आ रहा है, बोह आ रहा है यहां पर 999 990. तो इसका आइन लैक नाइन लैक नाइन थाउजन नाइन हंड़र्ड नाइन तेक है ऐसे जो आपने यह वाला कुश्ण करना है आपने असव से पहले लिखना है कि प्लेस बेल्यू और फोर तो जो भी प्लेस पहले फोर की एक बोर लिखने नहीं 10 फिर दूसरे वाले फोर की ही है सेकिंड फोर्थ तो यहां पर जो आ जागा 10 लैक जो वो डिफ्रेंस बिट्विन दैम ऐसे आपने लिखना है फिर जो वो आंसर निकल जाएगा तेक है वैसे आपने आगे बाला कुश्ण करना है यहां पर फाइब की बोला है तो फाइब यहां पर दो फाइब दे कोश्ण फिरा जगा लैक 10 लैक फिरा जगा करोड तो फाइब करोड मतलब कि 5 के आगे कितनी जीरो होगी 7 जीरो नहीं होगा यहां पर वन यह आप लिखें ठेक है तो वन करोड में से 1000 माइनस करना है तो वह आपका डिफरेंस निकल जाएगा ठीक है तो बहुत ही सिंपल सा Q7 नेक्स कोशची का इस एकसरसाइज का इसमें बोला एक Q14 में find the product of the प्लेस पेलियू अफ इसने बोला है product निकलना है place अब इसने जो वह product बोला है पहले हमने क्या निकलना डिफ्रेंस निकाला, माइनस किया उनको, अब जो बो प्रोडक्ट का मतलब है, मुल्टिप्लाई करना है आपने, तो 3S की बोला है, स्वरी, 3 की बोला है यहापे, यह जो ऐसे मैंने आपको बोल दिया, कि यहापे एपस्ट्रोफिस of S होगा, क्योंकि इसने 3 की बोला है, यहा जो भी मुल्टिप्लाई करके आएगा, वो आपका अंसरों है, बैसे आपका नेक्स वाला कोशिन है, इसको भी आप प्रेक्टिस करिए, तो आज के लिए इतना काफिया, ओके, थेंक्यू, एंड, हैव नाइस दे,